नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि हमारी आंख कितने मेगापिक्सल की होती है तो बने रहिए वीडियो में अंत तक, क्योंकि इस वीडियो में हम आपसे पूछेंगे मानव शरीर से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण सवाल जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिले। पहला सवाल है, हमारा कौन सा अंग हमारे खून को शुद्ध करता है? दोस्तों आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं पाँच सेकंड। पाँच सेकंड के अंदर अपना आंसर कमेंट करें। तो इसका सही आंसर है किडनी यानी कि वृक्क। दूसरा सवाल है, मनुष्य का नॉर्मल रक्तचाप यानी कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? तो इसका सही आंसर है 80 एम एम से 120 एम एम तक। तीसरा सवाल है, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी कहाँ होती है? इसका सही आंसर है कान में। चौथा सवाल है, मनुष्य का सामान्य तापमान यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है? तो दोस्तों ये तीन तरह से मापा जाता है, 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट में और 37 डिग्री सेंटीग्रेड में और 310 केल्विन में। पांचवा सवाल है, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? आंसर आने से पहले कमेंट करें। तो इसका सही आंसर है पैंसठ प्रतिशत से अस्सी प्रतिशत। अगला सवाल है, मनुष्य की सबसे मजबूत हड्डी कहाँ होती है? इसका सही आंसर है जबड़े में। सातवां सवाल है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? इसका सही आंसर है फीमर हड्डी। आठवां सवाल है, मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? इसका सही आंसर है बहत्तर बार। अगला सवाल है, इंसान की खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं? दोस्तों इसका आंसर पहले से पता है तो अपना आंसर कमेंट करें।
इसका सही आंसर है आठ हड्डियां। आपने क्या सोचा था कमेंट में ज़रूर बताएं। अगला सवाल है, हमारी आंख कितने मेगापिक्सल की होती है? दोस्तों अगर सवाल अच्छे लगे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों आंसर आने से पहले अपना आंसर कमेंट जरूर करें। तो दोस्तों हमारी जो आंख होती है वो पाँच सौ छिहत्तर मेगापिक्सल की होती है।